धान का भुरा फुतका, ब्राउन प्लांट होपर धान, चावल, दुनिया भर में मूल भोजन का मुख्या आधार चावल के बिना भोजन ही अधूरा होता है इसलिए धान की खेती को विद्भन सक कीट से सुरक्षित रखना हमारी प्रार्थमिक जिम्यदारी है धान में पाया जाने वाला भुरा फुतका, यानि ब्राउन प्लांट होपर अगर उचित समय पर रोका नहीं गया, तो पूरी फसल को तहस नहस करने में ये फुतका कोई कसर नहीं छोड़ता आईए, विस्तार से जानकारी लेते हैं ब्राउन प्लांट होपर याने धान के भुरे फुतके की सबसे पहले तो हम जानेंगे इसके नुकसान के लक्षण के बारे में, जो सीधे दिखाई पड़ते हैं भुरे फुतके के चलते पौधों का पीला पड़ना और सुख कर मुर्जा जाना इसके प्रारंभिक लक्षण है इस फुतके के शिशू और वयस्क धान के खेत में जल स्तर से उपर पौधों के तनों से रश चूसते रहते हैं यहकीत ग्रासी स्टंट और उक्टा स्टंट जैसे रोगों को फैलाने में एक वाहक का कार्य भी करता है और इसी वजह से उपरज 20 से 30 प्रतिशत तक कम हो जाती है इससे बचाव के उपाई तुरंथी कर लेने चाहिए वो कैसे गौर से देखिएगा जैसे ही इस कीट का प्रकोप नजर आए तो सर्वप्रथम अपने खेत से 3-4 दिनों के लिए पानी निकाल दे उसके पश्चात रोपाई के वक्त सावधानी बरते और रोपाई निश्चित दूरी पर ही हो इसका खास खयाल रखे अगला पड़ाव है कीटक नाशकों के इस्तमाल का किन्तू कीटक नाशकों के उपयोग से पहले हमें खेतों से पानी को पूरी तरह निकालना अनिवार्य है उसके पश्चात कीटक नाशक का छिड़काव पौधों के तनों के आधार पर ही करना सही उपाई है यूरिया खाद उचित मात्रा में ही डाले बेहिसाब यूरिया खाद डालने से पौधों में जरूरत से ज़ादा हरापन आ जाता है जिससे कीट अधिक आकर्शित होते है बुरा फुत का खर्पतवारों पर ही अपने जीवन की कई अवस्थाई पूरी करता है इसलिए खेतों, मेडों और आसपास की खाली जगहों में खर्पतवारों को उगने ना दे इसके रासायनिक नियंत्रण के उपाई भी है खड़ी फसल में इस कीट के दिखते ही तुरंत ये उपाई अपनाए इस कीट के नियंत्रण के लिए बूफ्रो फेजिन 15 प्रतिशत, एसी फेट 35 प्रतिशत, डबलू पी की 500 ग्राम मात्रा को 200 लीटर पानी में घोल बनाकर प्रती एकड की दर से छिड़काव करे तो समझे न, सबसे पहले बुरे फुटके की सफाई तो ही कर पाओगे धान से कमाई क्रिश e-app इंस्टॉल करने के लिए QR कोट स्कैन करें